हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel the Mash TV. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दुनिया में पाए जाने वाले सात हैरत अंगेज़ Bridges के बारे में बताऊंगा। चलो शुरू करते हैं अपनी video. Number one, Moses Bridge. दोस्तों, ये ब्रिज Netherland में मौजूद है और ये ब्रिज पानी के बीचों बीच बनाया गया है, जो दो वाटर बॉडीज़ को अलग हिस्सों में डिवाइड करता है। और दोस्तों, ये ब्रिज सेवनटीन सेंचुरी में किले के तौर पर बनाया गया था ताकि ये दुश्मनों को इनविजिबल रहे और किला दुश्मनों से महफूज रहे। Number two, the Falkirk Wheel. दोस्तों, ये ब्रिज Scotland में मौजूद है और ये एक रोटेटिंग ब्रिज है जो 115 फीट तक बोट्स को लिफ्ट करती है, जिससे वो क्लाइड कैनल को यूनियन कैनल से लिंक करती है। ये ब्रिज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में कंस्ट्रक्ट की गई थी, जो हैरत अंगेज़ तौर पर दुनिया की बेस्ट Bridges में से एक है। Number three, Gateshead Millennium Bridge. दोस्तों, ये ब्रिज पैदल चलने वालों और साइकिलिस्ट के लिए बनाया गया है, जो टाइन रिवर पर फैला हुआ है और जिसको ब्लिंकिंग आई और विंकिंग आई ब्रिज भी कहा जाता है, जो सिटी का सिक्सटीन्थ टॉलेस्ट स्ट्रक्चर है। Number four, Puente De La Mujer. दोस्तों, ये ब्रिज पानी के बीच कंस्ट्रक्टेड है और, और दोस्तों, इस ब्रिज को ऐसा रिप्रेजेंट किया गया है कि ये एक कपल टैंगो डांस परफॉर्म कर रहा है। और दोस्तों, इस ब्रिज को बनाने के लिए सिक्स मिलियन डॉलर्स लगे थे, जो 90 डिग्री तक रोटेट कर सकती है ताकि पानी का ट्रैफिक गुजर सके। Number five, the rolling bridge. दोस्तों, ये ब्रिज 2004 में ओपन किया गया था और ये ब्रिज कैनल पर बनाया गया है, जो कर्लिंग मोशन यूज़ करता है, जिसमें वो कैनल के ऊपर फैलता है और जब बोट्स को पास करना होता है ये पूरी तरह मुड़ जाता है। ये दिखने में ऐसे लगता है जैसे एक कैटरपिलर कर्ल कर रहा है। Number six, Slauerhoffbrug Bridge. ये अमेजिंग ब्रिज Netherland में मौजूद है, जो 2000 में कंस्ट्रक्ट किया गया था, जिसको टेल ब्रिज भी कहा जाता है। और दोस्तों, ये ब्रिज पानी के ट्रैफिक को क्विकली पास करती है और रोड के ट्रैफिक को कुछ देर के लिए रोकती है। Number seven, swing bridge. दोस्तों, ये ब्रिज टाइन रिवर पर बनाया गया है, जो न्यू कैसल टाइन और गेट्स हेड को कनेक्ट करती है। इस ब्रिज के चार बड़े पिलर्स बनाए गए हैं और ये ब्रिज 1876 में ओपन की गई थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को ऐसे मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। Thank you.